एकता कपूर का सूपरनेचरल शो नागिन फाइब में सुरवी चंदना लोगों के भी च्छाई हुई हैं और शो में आ रहे लगतार ट्रिस्ट एंट टरंस भी लोगों को काफी रास आ रहा हैं शो में सुरवी चंदना और शरद मलोत्रा की केमेस्ट्री को भी लोग काफी पसंद कर रहे हैं शो के नए प्रोमो में वीर बानी को जान से मारने की कोशिश करता दिखाई देता है क्या वीर के इस प्रान घातक हमले से बानी की जिन्दगी संकट में पढ़ जाएगी शो की कहानी समय केवल वीर और बानी के इड़ गिड़ खुम रहा है इस शो में टीवी कलाकार धीरस धूपर ने शरद मलोत्रा को रातो रात रिप्लेस कर दिया था अब रिलीज हुए नए प्रोमो में धीरस धूपर वीर का रूप लेकर बानी को डराते नजर आ रहे हैं प्रोमो में बानी किसी रहसी के बारे में बात करती है बानी को वीर पर शक हो जाता है प्रोमो को देख ऐसा लगता है कि अपकमिंग एपिसोड में बानी वीर से जुड़े किसी अनसुलचे रहसी को जान लेती है जिसके बाद बानी का सामना उसके अतीत से होगा और वीर अच्छानक अंकेश के रूप में बदलेगा वीर को पिछले जन्म के रूप अंकेश को देख बानी भी हैरान हो जाती है वीर चिल बनकर बानी का रास्ता रोपता है प्रोमो में वीर बानी को जान से मारने की कोशिश करता दिखाई दे रहा है और इसी तोरान वीर बानी को ये सच भी बताता है कि उसके अतीत का ऐसा कौन सा राज है जिसको जानकर उसने बानी से शादी की इतना ही नहीं वीर अपनी पतनी बानी को चेतावनी भी देता है कि वो उसको जान से मार कर ही दम लेगा वहीं दुसरी और बानी इस बात से अंजान है कि वीर का बदला रोप सत्यों की एक बुरी परचाई का नतीजा भर है तो ऐसे में अप कहानी में और भी दिल्चस्प मोड आने वाले हैं धिरस धूपर और सुर्वी चंदना की एक कहानी और भी दिल्चस्प होने वाली है तो आप इस जोड़ी और नागिन 5 की कहानी को लेकर कितने हैं एक्साइटेड बताए अपनी राया नीचे कमेंड सेक्शन में